हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक तो मैं चानल वर्चोर टेक्नोलोजी तो आज हम लोग सीखने वाले है कोड.org, so let's begin इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं लेसन नबर फिफ्टीन, बिल्ड अ फ्लैपी गेल तो आज हम लोग स्टार्ट करेंगे इससे, इंस्ट्रेक्शन पढ़ेंगे, attach the flap a normal amount, block to the when click event, then press run, click or tap on the play space to move flappy to the target, आप लोगो को क्या करना है यहाँ पर, जो इफ्लैपी दिख रहा है आप लोगो को game, ओके, यहाँ पर मैंने देखो attach किया, when click के नीचे आप लोगो को flap a normal amount and play wings sound, यह आप लोगो को लगाना है और run करना है, जैसे आप लोगो को यहाँ पर दिख रहा है, कि आप लोगो को इस तरह से click करना है, या फिर अगर आप लोगो के पास mobile है, तो mobile से tap करना है, तो वो आप लोगो को target को touch करना है, next आप लोग 3rd number का puzzle देखोगे, देखो पर आप क्या लिखा है, इंसक्शन पड़ें ही हम लोग, the when run event allows you to the run code as soon as your game starts, try adding a block that sets the level speed when the run button is pressed, play the game and flap to the target to continue, जैसे कि आप लोगो को दिख रहा है, यहाँ पर आप लोगो को करके mobile है, तो आप लोगो को mobile से tap करना है, mouse से कर रहा है, आप लोगो तो mouse से उसको click करना है, तो आप लोगो को दिख रहा है, when click, आप लोगो को है, पर मैंने new event का block दिख रहा है, उसके नीचे आप लोगो को क्या attach करना है, flap normal amount and net set speed, very fast, very low, यहाँ पर बहुत सारे speed से, आप लोगो कोई भी ले सकते हो, random भी ले सकते हो, तो मैंने यहाँ पर very fast speed लगाया है, रन करेंगे, देखो, जैसे आप लोग दिख रहा है, click करना है, और उसको fast उसको चलाना है, continue करेंगे, next, puzzle number 4, जिसमें के भी आप लोगो को, देखो, यहाँ पर instructions, now we have added the ground, attach the end game block to the, when hit the ground event, अब आप लोगो को यहाँ पर क्या करना है, एक new आप लोगो को block use करना है, यहाँ पर event block, when hit the ground, और वो जब भी hit करेगा ground को flap है हमारा, वो bird अगर hit कर रहा है, ground में नीचे touch करेगा, तो end game होना चाहिए हम लोगों का, okay, तो हम लोगों यहाँ से end game लेके हाँ पर attach कर दिया, और when click हम लोगों को flap normal amount आप लोगों को चलना है उसको, तो आप लोगों को देखो, क्या होता है game end हो जाएगा, इसी तरह से हम लोग next five number का puzzle देखेंगे, जैसे के आप लोगों को दिखेंगे हम one by one, step by step हम लोग आ गया के बढ़ रहे हमारे game में, flappy will fly right through obstacle unless you write code to make him crash, attach a block to the when hit an obstacle event so that the game end when flappy crashes into the first set of pipes, जब भी आप लोगों का भी हाप पर हम लोगों को क्या करना है, जब भी आप लोग हीट करोगे obstacle से हम लोगों को जाना या उसमें hit करोगे तो हमारा game end होना चाहिए, देखो क्या होता है यहां पर मैं आप लोगों बताते हैं, हम लोगों ने आप लगा है, when obstacle hit, run करके बताते हैं, जैसे जैसे आप लोग उसको आगे आगे बढ़ा होगे न, देखो, आप लोगों ने जब hit कर दिये वो obstacle, यह जो pipe दिख रहे आप लोगों को, यह obstacle से अगर hit किय तो आप लोगों का game end हो जाएगे, हम लोगों ने उसको condition दिया यहां पर, जैसे कि आप लोगों दिख रहे हैं, अलग-अलग event दिख रहे हैं आप लोगो, event blocks दिख रहे, when click, when pass obstacle, when hit an obstacle, when he hit the ground, यह हम लोग क्या ले रहे हैं, event block ले रहे हैं, अब next हम लोगों का instruction देखेंग we have added a scoreboard to count points, when floppy passes obstacle, आप लोगों काभी क्या करना है है, score लगाना है, आप लोग one point मिलेगा, two point मिलेगा, जैसे आप लोग obstacle को क्या करेंगे, pass करेंगे, तो हम लोगों ने यहां पर लगा है, when pass obstacle, set scene हम लोग underwater करेंगे, then एक आवाज रहे हैं, हम लोगोंने sound रखा हुआ है, then score of point करेंगे, हम लोग set zero रखा है, जैसे आप लोग आगे बढ़ोगे, आप लोगों को यहां पर point मिलेगा, run कर रहे हुआ है, जैसे आप लोग आगे बढ़ोगे, आप लोग को obstacle आएगा भी, देखो आप लोगों फिर से एक बार में बताते हूँ, अगर obstacle से हम लोग आगे बढ़ेंगे, यह game है, इसको आप लोगों को इस तरह से देखो अभी, अगर आप लोग है से game से pipe से आप लोग आगे बढ़ते हो, तो आप लोगों को हैपे score बता ही देता था, लेकिन इसमें अभी हैपे score नहीं दिया है, तो अभी next देखेंगे, seven number का puzzle, seven number का puzzle में आप लो block to pick a different flapping power, if you can still score a point after making flappy flap either smaller or longer amount each time you click, देखो जैसे कि आप लोगों है पर दिख रहा है, हम लोगोंने क्या किया है, देखो, सबसे पहले when run में हम लोगोंने set speed किया है, slow, slow चलेगा हमारा flappy, scene हम लोगोंने change किया है, यहापर, okay, then हम लोगोंने जब यहाँ पर normal amount लिया था, flap normal amount, हम लोगोंने आपर क्या लिया भी, random लिया है, जब भी hit करेगा ground को end होगा, obstacle को hit करेगा, game end होगा, और obstacle से pass होगा, तो हम लोगोंने last puzzle में लिया था, हम लोगों को point मिलेगे, तो run करके देखते हम लोग, देखो अभी इस तरह से, देखो हम लोगों का run करने के बाद इस तरह से आ गया है, और speed आप लोगों को random रख सकते हैं, small, normal भी रख सकते हैं, large भी रख सकते हैं, very large भी रख सकते हैं, देखेंगे वापस एक बाद, देखो, obstacle बहुत change होते हैं, उस तरह से आप लोगों का आगे बढ़ना है, अभी यहापर क्या बता रहे हैं, क्या कोई coding, आप लोगों का कुछ coding wrong हो रहा है, तो आप लोग यहाँ से, उसकी help भी ले सकते हैं, do you want a hint, yes करेंगे, तो बताएंगे, try connect the flapper dash amount block to the when click event, okay, when click event में हम लोगों ने लिया है, देखो यहाँ पर वही किया था हम लोगों ने, तो हम लोग कौन सा amount ले रहे हैं, random ले सकते हैं, small ले सकते हैं, ठीक अभी small लेके देखेंगे, okay, देखो यहाँ पर वैसी वापर क्यों हो रहा है, next देखेंगे हम लोग, 8 number का, अब आप लोगों को देखो, next try changing the scene by attaching a block to the when run event, आप लोगों when run event के अंदर आप लोगों को क्या करना है, scene change करना है, background जो है आप लोगों को यहाँ पर दिख रहा है, यह वाला, इसको change करना है, तो यहाँ पर देखो मैंने set speed slow रखा है, और set scene आप लोग कोई भी रख सकते हो, random रख सकते हो, underwater रख सकते हो, कोई भी हाँ से आप लोग, आपको जो अच्छा लगता है वो ले लो और वो यहाँ पर रख दो, और आप लोगों क्या करना है, रख करना है, देखो जैसे के आप लोगों को दिख रहा है आपर, random बोलाता तो वो, random कोई भी आ सकता है आपर, देखो, आप लोगों का यह game complete हो गया आपर, scene आप लोगों का change हो गया आपर, 9 number का puzzle अभी हाँ पर, देखो अभी, you can set the background under any event, not just when the game starts, try setting a random scene when other events happen, for example when passing an obstacle, जैसे के आप लोगों का scene change नहीं होना चाहिए, तो जैसे के मैंने हाँ पर दिखाया आप लोगों को, under passing, देखो, when pass obstacle जब भी होगा, तब यह underwater लगाया है, तो आप लोग यहाँ से कोई भी एक ले लो, और वो आप लोगो change करना है, और जो ही set speed है, उसको one रख देती हूँ मैं हाँ पर, set score जो है वो one रख दिया, हम लोग देखेंगे, score run करके, देखो अभी क्या होगा, अगर आप लोग obstacle के आगे जाओगे न, तो देखो, score भी मिला है और पीछे का background भी हम लोगों ने change गया, तो हम लोग next continue करेंगे 10 number, अब यहाँ पर देखेंगे, to mix things up, instead of ending the game when flappy hits an obstacle, try setting the score back to zero, देखो, अगर आप लोगों का flappy नहीं जा रहा है आगे, तो आप लोगों को score zero भी देना है उसको, यहाँ पर मैंने one दिया था न, लेकिन अगर यहाँ पर मैंने वो obstacle pass होने के बाद, zero भी दे सकते हम लोग, देखो, यहाँ पर zero करना है और हम लोगों के ऐसे इसको run करना है, स्लोली स्लोली आप लोगों को इसको आगे बढ़ा रहा है, देखो, zero आगया उसका number score दिख रहा है आप लोगों के आप और बैक्ग्रोंड भी चेंज हो गया, पजल नमबर 11 जो कि लास्ट है आप लोगों के लिए, create your own platform game, जो भी हम लोगों ने अभी उन्होंने क्या बहला आप लोगों को यहाथ तक क्या हम लोगों ने सीका है step by step है न, कौनसे कौनसे blocks यूज करने, अभी यह सब blocks को यूज करने के बाद एक game हम लोगों का create होता ही है, हम लोग वही game को हम लोग क्या करेंगे यहाँ पर बताएंगे जो भी हम लोगों ने बनाया हुआ है, और हम लोग यहाँ पर run करते हैं, जैसे जैसे हम लोग start करेंगे देखो क्या हो रहा है हम लोगों का game, देखो यह हम लोगों का game यहाँ पे end हुआ, यहाँ पर मैं continue करते हुए या फिर यह हम लोगों का last था तो यह आज हम लोगों ने पूरा के पूरा lesson number 15 complete किया है build a floppy game ओके और अब next lesson number 16 के लिए हम लोगों को next video में मिलना है तो हम लोग मिलते हैं next video में goodbye तो हम लोगों लोगों